हेलो स्टूडेंट्स, देखिए Math के कुछ क्वेश्चन जो रेलवे और ssc एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। देखिए पहला क्वेश्चन, इक्यावन आदमी एक कार्य को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं। इक्यावन आदमी, इक्यावन, इक्यावन इंटू बारह, पाँच सौ दस, पाँच सौ दस और एक सौ दो, पाँच सौ दस और एक सौ दो, छह सौ बारह, छह सौ बारह पूरा कार्य हो गया। उन्होंने कार्य शुरू करने के चार दिन बाद इक्यावन आदमी, इक्यावन आदमी ने कितना काम कर दिया? चार दिन तक, चार दिन तक दो सौ चार काम कर दिया। काम कितना बचा? चार सौ आठ काम। छह और उन, आदमी उनके साथ कार्य में शामिल हो जाते हैं। इक्यावन और छह सत्तावन, इक्यावन और छह सत्तावन, तो चार सौ आठ काम करने को सत्तावन आदमी, चार सौ आठ काम करने को सत्तावन आदमी। तो इससे चला जाएगा ये सात, सात बार, सात बार, फिर नौ बटा सत्तावन, तो इसका मान आ जाएगा सात सही तीन बटा उन्नीस। आगे देखिए दूसरा क्वेश्चन, एक समकोण त्रिभुज में एक कर्ण एक भुजा से चार इकाई बड़ा है। कर्ण एक भुजा से कितना इकाई बड़ा है? चार इकाई बड़ा है, और दूसरी भुजा से आठ इकाई बड़ा है। तो त्रिभुज का क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल हो जाएगा कर्ण कितना, कर्ण, कर्ण को मान लेते हैं, कर्ण अक्ष पहली भुजा, पहली भुजा से कितना है? चार इकाई, तो अक्ष माइनस चार, दूसरी भुजा से अक्ष माइनस आठ, तो आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर बराबर कर्ण का स्क्वायर, तो आधार का स्क्वायर ये भुजा, लंब का स्क्वायर और कर्ण का स्क्वायर, तो हो जाएगा अक्ष माइनस चार का स्क्वायर प्लस अक्ष माइनस आठ का स्क्वायर बराबर अक्ष स्क्वायर, तो हो जाएगा अक्ष स्क्वायर माइनस आठ अक्ष प्लस सोलह प्लस अक्ष स्क्वायर माइनस सोलह अक्ष प्लस चौंसठ बराबर अक्ष स्क्वायर। तो ये हो जाएगा इसका मान दो अक्ष स्क्वायर माइनस चौबीस अक्ष प्लस दो अक्ष स्क्वायर माइनस चौबीस अक्ष प्लस चौंसठ बराबर अक्ष स्क्वायर, अक्ष स्क्वायर माइनस चौबीस अक्ष प्लस अस्सी बराबर zero. X square minus x square minus बीस अक्ष माइनस चार अक्ष प्लस अस्सी बराबर जीरो।
अक्ष बराबर अक्ष अक्ष माइनस बीस माइनस चार अक्ष माइनस बीस बराबर ज़ीरो, अक्ष बराबर हो जाएगा चार, एक साइड एक साइड हो जाएगा अक्ष बराबर बीस। तो ये त्रिभुज का क्षेत्रफल एक बटा दो इंटू एक बटा दो इंटू आधार इंटू ऊंचाई, आधार कितना है? सोलह इंटू ऊंचाई कितनी हो जाएगी? बारह, दो से आठ बार, बारह अंटे छियानवे वर्ग इकाई। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन, किसी बेलन का आयतन 5500 मीटर क्यूब है। बेलन का आयतन होता है pi r square h, pi r square h बराबर पाँच हजार पाँच सौ मीटर क्यूब, ऊंचाई सत्तर, पाई का मान बाईस बटा सात इंटू आर स्क्वायर इंटू सत्तर बराबर पाँच हजार पाँच सौ, जीरो से जीरो, सात से सात, आर स्क्वायर बराबर पाँच सौ पचास बटा बाईस, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह पाँच पचपन पचास, ये चला जाएगा इससे पच्चीस, आर बराबर पाँच, तो इसका व्यास डी बराबर हो जाएगा दस। आगे देखिए स्टूडेंट्स चौथा क्वेश्चन, चार पॉइंट दो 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 दो, तो ये हो जाएगा चार पॉइंट दो के ऊपर बार, चार प्लस दो बटा नौ, चार प्लस दो बटा नौ, तो नौ चौक छत्तीस और दो अड़तीस बटा नौ। आगे देखिए स्टूडेंट्स पांचवा क्वेश्चन, संख्या इक्यावन बावन तिरपन सौ में से सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या के अभाज्य संख्या का योग। इक्यावन अभाज्य संख्या हो जाएगी, इक्यावन में सत्रह का जाता है, बावन में दो का जाता है, तिरपन में किसी का नहीं जाता है, तिरपन हो गई और आगे हो जाएगी नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सेवन सबसे बड़ी अभाज्य संख्याओं का योग तिरपन प्लस सत्तानवे, सात और तीन दस का जीरो हासिल की एक नौ और एक दस पाँच पंद्रह, एक सौ पचास। आगे देखिए स्टूडेंट छठवां क्वेश्चन, दो संख्याओं का अनुपात पाँच अनुपात तीन है, दोनों का अंतर चौवन है, तो छोटी संख्या ज्ञात कीजिए। पाँच अनुपात तीन, अंतर कितना है चौवन बटा अनु अंतर कितना है दो, ये हो जाएगा सत्ताईस, छोटी संख्या सत्ताईस इंटू तीन इक्यासी। आगे देखिए स्टूडेंट्स सातवां क्वेश्चन, एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस बारह बराबर जीरो का मूलों का गुणनफल, तो मूलों का गुणनफल हो जाएगा मूलों का गुणनफल, गुणनफल, मूलों का गुणनफल हो जाएगा सी बटा ए, सी का मान कितना है बारह, ए का मान एक, बारह बटा एक, तो इसका मान हो जाएगा बारह। आगे देखिए आठवां क्वेश्चन, तीन पेंसिल और पांच पेन का क्रय मूल्य इक्यासी है। तीन पेंसिल और पांच पेन का क्रय मूल्य कितना हो जाएगा इक्यासी। तो तीन अक्ष, तीन अक्ष प्लस पांच वाई बराबर इक्यासी, ये पहला समीकरण, जबकि पांच पेंसिल पांच अक्ष प्लस तीन वाई बराबर इसका मूल्य है इकहत्तर, इसका ये हो जाएगा समीकरण दो। समीकरण एक को तीन से और समीकरण दो को पांच से मल्टीप्लाई करने पर, समीकरण एक को एक को तीन से, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, नौ माइनस पच्चीस, नौ अक्ष माइनस पच्चीस अक्ष बराबर दो सौ तैंतालीस माइनस तीन सौ पचपन, तो ये हो जाएगा माइनस का सोलह अक्ष बराबर माइनस का एक सौ बारह अक्ष बराबर माइनस का एक सौ बारह बटा सोलह माइनस का, इसका मान आ जाएगा सात, अक्ष का सात, वाई का आ जाएगा, वाई का इक्यासी माइनस इक्कीस बटा इक्यासी माइनस इक्कीस बटा पाँच, इसका मान आ जाएगा बारह, इसका मान आ जाएगा बारह। तो एक पेंसिल और दो पेना का मूल्य, तो एक इंटू सात प्लस दो इंटू बारह, तो सात प्लस चौबीस, चौबीस और सात इकतीस। आगे देखिए नौवां क्वेश्चन, साड़ी बेचने वाली किसी दुकान पर एक ऑफर के तहत तीन साड़ियों की खरीद पर दो साड़ियां मुफ्त मिल रही थी, ग्राहक को मिलने वाली छूट, तीन साड़ी खरीदने पर कितनी मिल रही थी पांच, कितने की छूट मिल रही थी दो की, कितने पे पांच पे, इन दो, पांच से बीस बार, बीस इंटू दो चालीस प्रतिशत। आगे देखिए स्टूडेंट्स दसवां क्वेश्चन, दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या, दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या, दो अंकों की सबसे बड़ी, दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या हो जाएगी नाइन्टी सेवन। और तीन अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या ये हो गई तीन अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या नौ सौ सत्तानवे। तीन अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या के तीन गुने का योगफल के बराबर होगा। दो अंक, दो अंकों की सबसे बड़ी अभाज्य संख्या का दो गुना प्लस तीन अंकों की अभाज्य संख्या का तीन गुना, तो ये हो जाएगा सौ माइनस तीन इंटू दो, सौ माइनस तीन दो प्लस एक हज़ार माइनस तीन, एक हज़ार माइनस तीन इंटू तीन, दो सौ माइनस छः प्लस तीन हज़ार माइनस नौ, तो इसका मान आ जाएगा एक सौ चौरानवे प्लस दो हज़ार नौ सौ तिरानवे बराबर इसका मान आ जाएगा तीन हज़ार एक सौ छियासी। धन्यवाद स्टूडेंट, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए ज़्यादा से ज़्यादा।